जै हिंग जै भार दोस्तो मैं हूँ अजीत फोजी सुंगरपुरिया आप देखरे हमारा यूटूब चैनल ओम स्पोर्स कैडमी तोसम दोस्तो आज हम बात करेंगे एक रिलेशन की बरती के बारे में जो की आरवीसी सेंटर मेरिट केंट से निकल कर सामने आई है इससे पहले दोस्तो मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि सेना के अंदर गोडों और कुटों का विशेश मैतव है तो ये जो रिलेशन की बरती है ये आरवीसी सेंटर के दवारा की जाएगी इसमें भी कुछ ऐसा ही है कि इसमें नर्शिंग असिस्टेंट वेटनरी का रि साइड से फिजिक्स केमेस्ट्री के अलावा बाइलोजी रखते हैं या उसके अलावा बटानी या जुलोजी से करते हैं और हर सब्जेक्ट में 40 नंबर और और हाल 50% मारक हैं वो ये बरती देख सकते हैं जो ये बरती है ये है सोल्जर एने वेट यानि नर्शिंग असिस् ये बरती जो है 29 सितंबर 2021 को सुबह साड़े 5 बजे की जाएगी तो जो भी मेरे बाइए इसके लिए एज है साड़े 17 से 23 साल तो जो रिलेशन के बच्चे हैं वो यहाँ पर जा सकते हैं जिन के पास ये है तो इसके अंदर अधर के चांच भी बन सकते हैं जो अधर जिन लड़कों ने ये सब्जेक्ट हैं और जो नर्शिंग असिस्टेंट की बरती देखना चाहते हैं वेटनरी की तो यहाँ पर जा सकते हैं उनके लिए अच्छा मोका है लेकिन जो सोल्जर जीडी के लिए भी बरती है यहाँ पर जो कि 28 सितंबर 2021 को सुबह साड़े 5 इसके लिए इसके लिए जो योग गेता है वो आपको बता दें 10 इसके लिए है दस्वी पास होना चाहिए जिसके अंदर है और 45 परसेंट मारक होने चाहिए और हर सब्जेक्ट में 33 नंबर से उपर हो गरेश से पास नहीं हुआ हो तो इस परकार से जो भी मेरे बाईश में रिलेशन की बरती देखने जा रहे हैं सोलजर जीडी के लिए तो यहाँ पर अदर का चांस बहुत कम है क्योंकि यह चोटा सेंटर है यहाँ पर विकेंशी लिम्टीड रहती है तो खुद के सेंटर वालों को प्रियोटी मिलती इस कार्ण अदर के चांस का बहुत ही कम है हा नर्सिंग अशिस्टेंट में चांस है अदर के क्योंकि यहाँ पर इसके लिए अच्छी विकेंशी आ सकती है तो और लड़कों के लिए एजुकेशन अच्छी है इसमें तो इस कार्ण इसमें चांसी है यहाँ पर जा सकते है उसके अलावा एक ट्रेड मेन के रिलेशन की भी बरति की जाएगी जिसके लिए एक ही पैद है पद है सैप के लिए जिसकी उमर भी साड़े सत्रा से तेईस साल है इसके लिए दस्वी पास होना चाहिए और हर सब्जेक्ट में 33 नंबर होना जरूरी है तो यहाँ पर ध्यान दें बाई जो सोल्जर ट्रेड मैन के लिए सैप के लिए एक ही पद है और जो पातरता जो मिद्वार हैं वो यह केवल बरती सिरफ पुरुष कंडिडेट के लिए यहाँ पर महिलाएं लाउड नहीं है उसके अलावा जो भी मेरे बाई हैं इसके लिए सोल्जर जिडी के लिए एज कटोफ है वो एक अपरेल 2000 से लेकर एक अक्तूबर 2003 के बीच होना चाहिए उसके बाद सोल्जर टेक्निकल के लिए जो नर्सिंग असिटेंट वेटनरी के लिए है एक अपरेल 1998 से लेकर एक अक्तूबर 2003 के बीच होना चाहिए सोल्जर ट्रेड मैन के लिए जो एक इपद है उसके लिए एज कटोफ है एक अपरेल 1998 से एक अक्तूबर 2003 तो जो भी बाई कंडिडेट इस बरती में जा रहे हैं आपर तीन ट्रेड की बरती आपको बता दी गई है वीडियो को द्यान से सुने सबको पता लग जाएगा किस ट्रेड की बरती क्या योग गेता है उसके लिए उसके अलावा जो भी बाई अपने सारे डोकॉमेंट बरती के लिए इसके लिए हमारा एक स्पेशल वीडियो बना हुआ डोकॉमेंट के लिए जिसको भी समझ में नहीं आता तो हमें वाटसब कर फौन कर पूछ सकता है डो जो और सेंटरों में बरती होने वाले हैं जैसे अर्मर्ड सेंटर, MIRC सेंटर एहमन नगर और भी सेंटरों की जो बरतियां है तुरंत अपडेट की जाएंगी जल्दी उनके वीडियो आपको देखने को मिलेंगे पंजाब रेजमेंट की बरती जो की आद से शुरू थी उ पीडियो तो बनाया था लेकिन टेक्निकल एरर की वज़े से अपलोट नहीं हुआ तो उसके लिए बहुत-बहुत खेद है दोस्तों बाकि आप जब भी हमारे चैनल को देख रहे हो तो सबस्क्राइब पका करें लाइक करें कोमेंट्स करें शेर करें इस बरती के लिए जो से तो आप हमारे टेलिगराम गुरूप को जोइन करें दोस्तों बेस्ट अप लग जै हिन जै भारत